दिल्ली चुनाव के लिए बयानबाजियां शुरू हो गई हैं। वहीं दिल्ली विधानसभा चुनाव में शाहीन बाग बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है। पश्चिमी दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी सांसद यानी कि बता दें आपको कि bjp सांसद pravesh वर्मा ने कहा है कि अगर दिल्ली में सत्ता आए तो एक घंटे में खाली करा लेंगे शाहीन बाग। साथ ही उन्होंने कहा कि सभी जानते हैं कि कौन लोग ये प्रदर्शन कर रहे हैं, इनका मकसद caa को समझना नहीं है। बता दें आपको कि caa को लेकर जहां विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं तो वहीं bjp के सांसदों का इस तरह से बयानबाजी करना बता दें आपको कि bjp के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है। pravesh वर्मा यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि कश्मीर की तरह दिल्ली के एक कोने में भी आग लगी है, ये लोग आपके घर में घुसकर मारेंगे, मोदी नहीं होंगे तो ये लोग आपको काट डालेंगे। साथ ही उन्होंने अनुराग ठाकुर के बयान का भी समर्थन किया। जी हां, केंद्रीय वित्त मंत्री अनुराग ठाकुर के बयान का समर्थन करते हुए pravesh वर्मा ने कहा कि गद्दारों को गोली मारनी ही चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि मैं किसी नोटिस से डरता नहीं। अनुराग ठाकुर के बयान को लेकर चुनाव आयोग ने उन्होंने नोटिस भी भेजा है। pravesh वर्मा ने कहा, शाहीन बाग में लाखों लोग जमा हैं, दिल्ली की जनता को सोचना होगा और निर्णय करना होगा। वे आपके घर में घुसेंगे, आपकी बहन बेटियों के साथ दुष्कर्म करेंगे, उनकी हत्या कर देंगे। आज समय है, कल मोदी जी और अमित शाह आपको बचाने नहीं आएंगे। कल अगर कोई और प्रधानमंत्री बन गया तो देश की जनता खुद को सुरक्षित महसूस नहीं करेगी। अब इस तरह के बयान से bjp की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। S P N nine news room से श्रुति की रिपोर्ट।